Jammu Kashmir में टारगेट किलिंग का शिकार हुए बैंक मैनेजर विजय कुमार का शव उनके पैतृक गांव में पहुंच गया है। आतंकियों ने कुलगाम में विजय कुमार पर फायरिंग कर उन्हें मौत के घाट उतार दिया था। विजय कुमार राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के नोहर क्षेत्र के भांगवा गांव के निवासी थे। विजय की करीब डेढ़ महीने पहले ही शादी हुई थी और विजय करीब एक महीने पहले ही Kashmir गए थे। करीब एक महीने पहले ही वो Kashmir गए थे। तो Jammu Kashmir में टारगेट किलिंग का शिकार हुए बैंक मैनेजर विजय कुमार का शव उनके पैतृक गांव में पहुंच गया। उनकी पार्थिव देह पैतृक गांव पहुंच चुकी है। आतंकियों ने कुलगाम में विजय कुमार पर फायरिंग कर उन्हें मौत के घाट उतार दिया था। विजय कुमार राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के नोहर क्षेत्र के भांगवा गांव के निवासी थे। विजय की करीब डेढ़ महीने पहले ही शादी हुई थी। इससे आप अंदाजा लगा पा रहे होंगे कि घर में खुशियों का माहौल था। वो घर वालों से ये वादा करके भी गए थे कि जल्द ही वो लौटेंगे, सब परिवारजन एक साथ बैठकर उनकी शादी की वीडियो साथ बैठकर देखेंगे, पर वो ये वादा पूरा नहीं कर पाए। किसी को नहीं पता था कि वो इस तरीके से लौटेंगे, क्योंकि वादा वो निश्चित तौर पर करके गए थे कि साथ आएंगे, साथ बैठेंगे और उसके बाद शादी की वीडियो भी देखेंगे। कुछ दिनों के बाद ही उन्होंने छुट्टी के लिए भी अप्लाई कर रखा था, तो छुट्टी लेकर वो घर आने वाले थे, पर ऐसे में ये दुखद खबर घर पहुंची। अब ये तस्वीरें जरा देखिए, रोते बिलखते परिजन आपको तस्वीरों में नजर आ रहे हैं। उनका पूरा गांव गम के माहौल में है, गमजदा है, क्योंकि उनके जाने से पूरा परिवार टूट चुका है। Bank manager Vijay Kumar target killing का शिकार हुए और वो तस्वीरें भी First India आपके साथ साझा कर रहा है, जो ये बता रही है कि किस तरीके से इस पूरी घटना को अंजाम दिया गया। Jammu Kashmir में टारगेट किलिंग का शिकार हुए बैंक मैनेजर विजय कुमार का शव उनके पैतृक गांव पहुंच गया है। आतंकियों ने कुलगाम में विजय कुमार पर फायरिंग कर उन्हें मौत के घाट उतार दिया था। विजय कुमार राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के नोहर क्षेत्र के भांगवा गांव के निवासी थे। विजय की करीब डेढ़ महीने पहले ही शादी हुई थी और विजय करीब एक महीने पहले ही Kashmir गए थे। करीब एक महीने पहले ही वो Kashmir गए थे और ये वादा करके वो Kashmir गए थे कि जल्द ही वो वापस लौटेंगे और परिवारजनों के साथ उनकी शादी का वीडियो भी वो देखेंगे, पर किसी को नहीं पता था कि वो ऐसे लौटेंगे।